Good morning everyone, 5th class, कैसे हैं आप सभी? I hope all are good. आज है सेकेंड अक्टूबर और आज का डे है फ्राइडे। आज आपको पता है कि गांधी जी की जो है वो बर्थ एनिवर्सरी है, ठीक है। तो आज जो है वो हम लोग रिवीजन करेंगे, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, उसका रिवीजन करेंगे। अ, ये जो क्वेश्चन है वो मैंने सैम्पल पेपर से उठाया है, ऐसे क्वेश्चन जो है वो इनके आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आज आप लोग सिर्फ वीडियो को देखेंगे, एक बार समझ ना आए तो वीडियो को दोबारा देखिए, ठीक है। आज आप लोग वीडियो को देखेंगे सिर्फ, आज आपका कोई होमवर्क नहीं होगा, आप लिखेंगे कुछ नहीं, बस वीडियो को आपने देखना है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज, ठीक है। यहाँ पे लिखा है सॉल्व द फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है उसको जो है वो सॉल्व करना है, ठीक है। आगे लिखा है see the patterns and fill in the blanks. इसने बोला कि पैटर्न्स को देखिए और उसी तरह जो है वो आगे को फिल करिए। तो देखते हैं सबसे पहला, सबसे पहले यहाँ पे लिखा है six twelve eighteen, six twelve eighteen, six के बाद ट्वेल्व आ रहा है, फिर ट्वेल्व के बाद एटीन आ रहा है। इसका क्या मतलब हुआ? देखिए सिक्स में अगर सिक्स प्लस करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा, फिर सिक्स प्लस करेंगे तो, अ, एटीन आ जाएगा। इसका मतलब है कि, अ, सिक्स का टेबल चल रहा है, मतलब कि आगे अगर, अ, एटीन में हम लोग प्लस सिक्स कर देंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। मतलब कि सिक्स का टेबल पढ़िए, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, ठीक है। ऐसे आगे को चलता रहेगा, सिक्स फाइव थर्टी सिक्स आ जाएगा, फिर आ जाएगा फोर्टी टू, ठीक है। जितने भी यहाँ पे फिलअप थे वो हमने फिल कर दिए, ठीक है। बहुत ही सिंपल था, बस पैटर्न को देखना है, उसके बाद ही आपने फिल करना है। क्या पता पैटर्न कुछ और हो और आप लोग जो वो, अ, कुछ और कर दें, तो पैटर्न को ध्यान से देखना है। सेवनटीन है, अब देखिए सेवनटीन है तो यहाँ पे फोर्थ लिखा है और यहाँ पे वन फिफ्टी थ्री लिखा है। सेवेंटी टू जा आपको पता होना चाहिए, सेवेंटी थ्री जा और सेवेंटी फोर जा होता है सिक्सटी एट, ठीक है। सेवनटीन फोर जा होता है सिक्सटी एट, इसका मतलब है ए भी सेवनटीन का ही टेबल है, ठीक है, क्योंकि फोर्थ नंबर पर जो है वो सिक्सटी एट आ रहा है, इसका मतलब है सेकंड पर सेवनटीन टू जाएगा, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर होता है, सेवनटीन थ्री जा जो है वो फिफ्टी वन होता है, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। सेवनटीन का टेबल आगे को आपने, अ, लिखते जाना है। नेक्स्ट देखते हैं नाइनटीन वाला, तो यहाँ पर भी नाइनटीन का टेबल है तो आपको टेबल भी आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी सेवन, आगे को आप लोग देख लीजिए। आगे लिखा है write all the factor of eighteen, ठीक है। इसने बोला कि एटीन के सारे फैक्टर लिखो, तो मैं इसको यहाँ पे बता देता हूँ कि एटीन के जो सभी फैक्टर हैं वो आपने कैसे जो है वो लिखने हैं, ठीक है। एटीन के सभी फैक्टर जो है वो आपने कैसे लिखने हैं, तो एटीन के फैक्टर मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। सबसे पहले क्या करना है, ऑल फैक्टर बोला है, या प्राइम फैक्टर बोला है, इसका आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। आपने पिछली क्लास में भी शायद ऐसे क्वेश्चन किए हुए हैं। तो ऑल फैक्टर का मतलब है आपने सभी फैक्टर लिखने हैं। सबसे पहले वन तो आएगा ही, one is the factor of all number, one सबका फैक्टर है, ठीक है। तो वन को हमने किससे मल्टीप्लाई करें कि एटीन ही आ जाए, तो वन को एटीन से करेंगे तो एटीन आ जाएगा, ठीक है। टू से करते हैं, टू से चला जाता है एटीन, तो टू मल्टीप्लाई नाइन करेंगे तो भी एटीन आ जाएगा, ठीक है। थ्री से भी चला जाता है तो थ्री मल्टीप्लाई बाई सिक्स करेंगे तो भी एटीन आ जाएगा। अच्छा, फोर से नहीं जाता है, फाइव से नहीं जाता है, सिक्स से जाता है, लेकिन सिक्स हम लोग लिख चुके हैं, सिक्स जो है वो हमने लिख दिया है। तो देखिए फैक्टर लिखने का एक एक अच्छा तरीका है, ऐसे आप लोग नीचे को लिखिए वन टू थ्री, फिर इस साइड चलिए, फिर ऊपर को चलिए, ठीक है, one two three six nine eighteen, ये जो है वो सभी फैक्टर निकल गए। ऐसे आपने करना है, one two three six nine और एटीन जो है वो इसके फैक्टर निकल गए, ठीक है। बस यही जो है वो इसके सारे फैक्टर होंगे एटीन के, मतलब ये एक ऐसे नंबर होंगे जो कि एटीन को डिवाइड कर जाते हैं पूरे पूरे। पूरे पूरे का मतलब है कि रिमाइंडर जीरो बचेगा, इनको डिवाइड कर, इनसे अगर मैं डिवाइड करूँगा, ठीक है। इसका मतलब ये भी हुआ कि जो भी सारे फैक्टर हैं इनसे जो वो इनके मल्टीपल में एटीन आता है, ठीक है, इनके मतलब कि इनके टेबल में एटीन आता है, इसका मतलब ये भी है, ठीक है। फिर से मैं एक बार बताता हूँ, एटीन के फैक्टर ऑल फैक्टर बोला हो तो आप लोग क्या करिए, वन से स्टार्ट करिए, क्योंकि वन जो है सबका सबका फैक्टर होता है, तो वन को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन आ जाएगा। टू से देखते हैं, टू को नाइन से करेंगे तो एटीन आ जाएगा। थ्री से देखते हैं, थ्री से थ्री को सिक्स से करेंगे तो एटीन आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए फोर से नहीं जाता है, फाइव से नहीं जाता है, अब नेक्स्ट सिक्स से जाता है, लेकिन सिक्स जो है वो आ चुका है। जैसे ही कोई नंबर ऐसा मिले जो कि आ चुका है, बस स्टॉप करिए वहाँ पे, फिर आप लोग जो है वो ऐसे नीचे को लिखिए वन टू थ्री, फिर ऊपर को चलिए ऐसे वो सिक्स नाइन एटीन, तो वो आपके सारे फैक्टर हो गए। I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट लिखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है write three common multiples of two and five, ठीक है। इसने बोला थ्री कॉमन मल्टीपल लिखने हैं टू और फाइव के, ठीक है। चलिए देखते हैं टू और फाइव के जो है वो थ्री कॉमन मल्टीपल किसके लिखने हैं, टू के लिखने हैं और फाइव के लिखने हैं, फिर कॉमन लिखने हैं, टू के कॉमन मल्टीपल लिखने हैं, फिर टू और फाइव के कॉमन मल्टीपल लिखने हैं। बहुत ही सिंपल है, टू के मल्टीपल हो गए टू, टू का टेबल हो गया टू के मल्टीपल सारे, two four six eight twelve आगे आ जाएगा फोर्टीन, आगे आ जाएगा सिक्सटीन, ऐसे चलता रहेगा आगे। फाइव की देखिए, फाइव का फाइव आएगा, फिर आ जाएगा टेन, फिर आ जाएगा फिफ्टीन, फिर आ जाएगा ट्वेंटी, फिर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर आ जाएगा थर्टी, ठीक है। तो आगे तक लिखते जाना है आपने। फिर देखो कैसे जो है कॉमन लिखने हैं। कॉमन मतलब कि जो इसमें भी है और इसमें भी होना चाहिए। अब देखिए कौन सा ऐसा नंबर है, पहले यहाँ से फाइव से शुरू करते हैं, फाइव क्योंकि बड़ा नंबर है तो यहाँ से देखते हैं फाइव, क्या इसमें ऊपर वाले में फाइव है? नहीं, फाइव तो टू के टेबल में नहीं आता है। अब टेन देखिए, क्या टेन ऊपर वाले में है? यस, फाइव टू जो होता है तो टेन आ गया कॉमन, फर्स्ट एक मल्टीपल मिला हमें, ठीक है। तो आपने ऐसे मिलाना है जैसे जहाँ पर जो है वो, अच्छा यहाँ पे टेन लिखा नहीं है तो टेन यहाँ पे लिखूंगा मैं ऐसे, क्योंकि टेन भी लिखना था मैंने, एट के बाद सीधे ट्वेल्व लिख दिया, ठीक है। टेन यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, टेन और टेन।
आगे देखिए टेन जब हमने लिख दिया तो टेन के बाद देखिए क्या फिफ्टीन आता है? नहीं, फिफ्टीन नहीं आता है। ट्वेंटी आता है? यस, ट्वेंटी आता है, ठीक है। टेन टेन टू जा क्या होता है? ट्वेंटी होता है, मतलब कि ट्वेंटी आएगा। जब आप लोग टू का टेबल जो है आगे तक ट्वेंटी तक लिखते जाओगे तो ट्वेंटी भी आएगा। अब देखिए ट्वेंटी फाइव नहीं आएगा तो थर्टी तो आएगा। अब आपको ये भी पता होना चाहिए जिस डिजिट के लास्ट में जीरो हो, इसका मतलब है टू से जाएगा, फाइव से जाएगा। जिस डिजिट के लास्ट में जीरो हो, टू से जाएगा, फाइव से जाएगा। तो हमारे जो भी कॉमन मल्टीपल्स आ गए वो आ गए टेन, ट्वेंटी और थर्टी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि ये दो, ये तीन नंबर ऐसे हैं जो टू से भी जाने वाले हैं और फाइव से भी जाने वाले हैं। जाने का मतलब ये है कि टू से भी डिवाइड हो जाने वाले हैं और फाइव से भी, सॉरी टू के मल्टीपल में भी आते हैं और फाइव के मल्टीपल में भी आते हैं। टेन, ट्वेंटी और थर्टी जो है वो ऐसे तीन नंबर है जो टू, फाइव दोनों से जो है वो डिवाइड हो जाएंगे पूरे पूरे। पूरे पूरे का मतलब आपको पता है कि रिमाइंडर जीरो आएगा। I hope कि आप इनको क्वेश्चन को समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट भी बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन है। अगर पिछले में आपको समझ ना आया हो तो यहाँ पे आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा। See the pattern and fill the blanks, बिल्कुल सेम वैसे क्वेश्चन है, बस चेंज कर दिए हैं। यहाँ पे है eight, sixteen, twenty four, eight का टेबल आ जाएगा आगे को। एट का टेबल अगर आपको आता होगा तो आप लोग जल्दी जल्दी से लिख लेंगे। फिफ्टीन है, फिफ्टीन का टेबल आपको आता होगा, ठीक है, बस वही लिखना है आपने। फिफ्टीन फोर जा होता है सिक्सटीन, फिफ्टीन, तो फिफ्टीन टू जा थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, ऐसे आगे को चलता रहेगा, ठीक है। अब सी है ट्वेंटी, फोर्टी, फिर आ जाएगा सिक्सटी, क्योंकि ट्वेंटी का टेबल चल रहा है वो सिंपल है। सिक्सटी के बाद एट्टी आ जाएगा, एट्टी के बाद हंड्रेड आ जाएगा, हंड्रेड के बाद वन ट्वेंटी आ जाएगा, वन ट्वेंटी के बाद वन फोर्टी आ जाएगा, वन फोर्टी के बाद क्या आएगा, वन फोर्टी के बाद आ जाएगा वन सिक्सटी, ठीक है। तो I hope कि आप इन पैटर्न्स को समझ गए होंगे। बहुत ही सिंपल पैटर्न है, वैसे बिल्कुल डिफिकल्ट पैटर्न नहीं है। Right, all factor twenty five. अब ट्वेंटी फाइव के देखो, देखिए ऑल फैक्टर बोला है इसने, तो ट्वेंटी फाइव के सारे फैक्टर लिखने हैं, ट्वेंटी फाइव के सारे फैक्टर लिखने हैं, तो देखते हैं। तो ट्वेंटी फाइव के लिखने हैं हमने सारे फैक्टर, तो कैसे लिखेंगे? सबसे पहले मैंने बोला है कि वन से स्टार्ट करिए, one multiply twenty five equal to twenty five, बहुत ही सिंपल है। टू से नहीं जाता है, देखिए टू के टेबल में आता ही नहीं है ट्वेंटी फाइव, तो टू को छोड़िए, थ्री से देखिए, थ्री के टेबल में भी नहीं आता है, थ्री का टेबल पढ़िए नहीं आएगा ट्वेंटी फाइव, फोर में भी नहीं आएगा, फाइव में आएगा, यस। तो फाइव फाइव जा होता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो पहले आपने फाइव लिखना है, फिर फाइव का देखना है किससे जाता है, फिर वो लिखना है, फिर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। अब देखिए ना सिक्स से जाएगा ना सेवन से, किसी से भी नहीं जाएगा, क्योंकि फाइव जो वो रिपीट हो चुका है, फाइव जो वो रिपीट हो चुका है, तो जैसे ही रिपीट हो गया वो वहाँ पे आपने स्टॉप करना है। तो हमारे जो फैक्टर आ गए वो आ गए वन फाइव, ऐसे यहाँ तक चलना था, फिर इस साइड को फाइव आ गया, फिर ट्वेंटी फाइव आ गया, मतलब कि जो ट्वेंटी फाइव के फैक्टर आ गए वो आए वन, फिर फाइव, फाइव को टू टाइम्स लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो फाइव लिख दिया क्योंकि ये फैक्टर है, तो दो बार आ चुका है तो उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक बार आप लिखिए लिखिए क्योंकि फैक्टर है। ट्वेंटी फाइव लिखा, वन फाइव ट्वेंटी फाइव, तो this is our answer. Twenty five के सारे फैक्टर हो गए वन फाइव ट्वेंटी फाइव। देखिए मैंने बोला था कि one is the factor of all number, तो वन जो है वो सबका फैक्टर होता है।
अब देखिए क्वेश्चन है three common multiples of three and five. Three और फाइव के जो वो कॉमन मल्टीपल्स लिखने हैं, बहुत ही सिंपल है, बिल्कुल वैसे जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। थ्री और फाइव के पूछा है, ठीक है। तो मल्टीपल ऑफ थ्री लिखने हैं आपने पहले, फिर मल्टीपल ऑफ फाइव लिखने हैं, फिर कॉमन देखिए क्या आता है यहाँ पे, कॉमन क्या क्या आते हैं, ठीक है। तो थ्री के मैं लिखने जा रहा हूँ, थ्री हो गया, सिक्स हो गया, फिर सॉरी थ्री हो गया, सिक्स हो गया, फिर नाइन हो गया, फिर ट्वेल्व हो गया, फिर फिफ्टीन हो गया, फिर एटीन हो गया, ठीक है। ऐसे आगे को चलता रहेगा। फाइव के कितने हो गए, फाइव फाइव हो गया, टेन हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, फिर ट्वेंटी आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, फिर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, फिर थर्टी आ जाएगा, ठीक है। आगे को थर्टी आ जाएगा। अब कॉमन देखिए, तो बड़े नंबर से ही हमेशा स्टार्ट करना है। कॉमन अगर देखना है तो फाइव देखिए क्या इसमें फाइव है, नहीं, थ्री के टेबल में फाइव नहीं आता है तो इसको छोड़िए। अब आ रहा है यहाँ पे टेन, अच्छा टेन भी नहीं आता है थ्री के टेबल में, अच्छा फिफ्टीन आता है, तो फिफ्टीन को ऐसे आपने राउंड करना है, ऊपर वाले से राउंड करना है, तो फिफ्टीन आ गया, तो कॉमन बन गया हमारा एक फिफ्टीन, कॉमन आ गया फिफ्टीन, ठीक है, एक कॉमन मल्टीपल मिल गया। अब देखिए फिफ्टीन के बाद क्या है, ट्वेंटी है, नहीं आता है थ्री के टेबल में, ट्वेंटी फाइव है, नहीं आता है, थर्टी आता है, ठीक है। अब आपने जो है वो ऊपर वाला थर्टी भी लिखना था, तो तभी आपने जो है इसके साथ मैच करना है। तो थर्टी आ गया, थर्टी थर्टी के बाद थर्टी फाइव आता है, फाइव के टेबल में नहीं, थर्टी फाइव थ्री के टेबल में नहीं आता है, ठीक है। अब देखिए थर्टी फाइव के क्या बाद क्या आएगा, फोर्टी आएगा, तो फोर्टी भी थ्री के टेबल में नहीं आता है। अब आएगा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव जो है वो थ्री के टेबल में आता है, तो फिफ्टीन थ्री जा आपको फिफ्टीन का टेबल आता होगा तो फिफ्टीन थ्री जा जो वो फोर्टी फाइव होता है, ठीक है। आपको टेबल आने चाहिए बिल्कुल, ये जो पैटर्न्स हैं और ये जो मल्टीपल्स हैं आप आपको इनको सॉल्व करने के लिए जो पैटर्न्स सॉरी टेबल्स जो है वो आने चाहिए। ट्वेंटी तक जो है वो टेबल लर्न कर लें, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है। तो ये मैंने कैसे लिखे, आपने पूरा लिखना है फोर्टी फाइव तक, नीचे फोर्टी फाइव तक, फिर उसको जो है वो ऐसे मैच करना है। तो हमारे थ्री कॉमन मल्टीपल आ गए फिफ्टीन, थर्टी और फोर्टी फाइव। I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, बिल्कुल वैसे ही जो अब वो यहाँ पे क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है सिक्स ट्वेल्व एटीन, अच्छा ये तो वही क्वेश्चन है, ठीक है।